नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। बदलते रहन सहन और खान पान से बीमारियों और अन्य स्वास्थ्य चुनौतियों के प्रति लगातार आगाह किया जाता रहा है। विडंबना यह है कि इंसान कई बार खतरों को सामने देखते हुए भी अपनी आँख, नाक, कान बंद कर लेता है, यानी चेतावनियों की अनदेखी करता है। इसी प्रवृत्ति के समांतर परिवर्तित जीवन शैली के दुष्परिणामों में से एक आघात को लेकर विज्ञान पत्रिका लांसेट ने जो ताज़ा अध्ययन जारी किया है, उसके आंकड़े चिंताजनक तस्वीर पेश कर रहे हैं। शोध में अनुमान लगाया गया है कि अगर समय रहते प्रभावी कदम नहीं उठाए गए तो सन 2050 तक दुनिया भर में आघात से मरने वाले लोगों की संख्या 50 फीसद बढ़कर हर वर्ष एक करोड़ तक पहुंच जाएगी। बीते तीन दशकों में दुनिया भर में आघात के मामले करीब दो गुने हो चुके हैं। चिंता की बात यह है कि इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित निम्न और मध्यम आय वाले देश हैं। ऐसा या तो इन क्षेत्रों में भूख, गरीबी, बीमारी और प्राकृतिक आपदाओं के चलते उपजी स्वास्थ्य समस्याओं और चिकित्सा सुविधाओं की भारी कमी की वजह से हुआ या फिर कुछ क्षेत्रों में औद्योगिकरण के चलते मानव श्रम पर आए अत्यधिक दबाव के कारण। इस बढ़ती समस्या की जड़ में वजहें जो भी रही हों, अगर संबंधित देशों का स्वास्थ्य तंत्र, वैश्विक एजेंसियों और प्रभावित क्षेत्रों ने इस ओर गंभीरता से ध्यान नहीं दिया तो आने वाले दशकों में इसका बहुत अधिक प्रतिकूल प्रभाव देखने को मिल सकता है। भारत इन्हीं क्षेत्रों में शामिल है जहां की स्थिति आज भी बहुत चिंताजनक है। यहाँ यह समस्या कितनी आम हो गई है, इसका अंदाज़ा इसी से लगाया जा सकता है कि भारत में हर चार मिनट में एक व्यक्ति की जान आघात से जा रही है। एक आंकड़े के मुताबिक आघात के अड़सठ दशमलव छः फ़ीसद और इससे मौत के सत्तर दशमलव नौ फ़ीसद मामले भारत में सामने आते हैं। यह बीमारी अमूमन पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र के लोगों में होती है, लेकिन भारत में 20 वर्ष तक के 31 फ़ीसद युवा और बच्चे भी अब इसकी चपेट में आ रहे हैं। यहाँ मौत का दूसरा सबसे सामान्य कारण आघात के रूप में सामने आ रहा है। आखिर क्या वजह है कि कारण और स्थितियां जगजाहिर होने के बावजूद यह समस्या इतने जटिल रूप में गहराती जा रही है? दरअसल मोबाइल और अन्य इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों पर अधिक समय बिताना, बाहर का खाना विशेषकर जंक फ़ूड पर निर्भरता, देर रात सोना और सुबह देर से जागना, पारिवारिक अलगाव, एकाकीपन जैसी समस्याएं आम होती गई हैं। स्टॉप।